नमस्कार आपके साथ मैं हुरतिक सरुटा स्वागत है आपका नेक्ष नायन न्यूज पॉलिटिकल बाइट में जैय स्री राम जैय जैय स्री राम इस शब्ध को सुनने के बाद आपका ध्यान कहीं ना कहीं भगवान स्री राम पर जाता है लेकिन एक तरफ बीजेपी जए सरी राम बोलती है तो आपका ध्यान कहीं न कहीं बीजेपी के खेमें हो चला जाता है और आप सोचने लग़ते हैं कि अब तो भगवान सरी राम का मुद्धा स्री स्री 1108 बीजेपी फाले ही उठाते हैं समय नहीं का रहा हूं ऐसा कोंग्रिस के निता कहते रहते हैं यहां पर राहुल गांधीете को आंगे ना चाहिए और यहां पर जय स्री राम का जो है एक मुद्दा कॉंग्रिस के नेता राहुल गांधी ने भगवान स्री राम का जो राजनीती करण किया गया है उसकी पूरी-पूरी पोल खोली यहां पर उन्होंने बीजेपी और आरेसस की पोल खोली पहले आप इस वीडियो क देखने की वाद आपको पता लग जाए कि राहुल गांधी क्या कह रहे हैं भगवान स्री राम को लेकर बीजेपी को लेकर और आरेसस को लेकर पहले बीजीट वीडियो को देखिए जो भगवान राम थे कि वो तपस्वी थे उन्होंने अपने पूरी जिंदगी कि तपस्या में डाल दी सही अगल सही बात ठीक है फिर उन्होंने कहा गांधी जी हे राम कहते थे गांधी जी का नारा था हे राम हे राम का मतलब क्या बताईए जब गांधी जी कहते थे हे राम उसका मतलब क्या था चुपो गए नई हे राम का मतलब राम एक जीने का तरीका थे एक जीने के तरीका था राम सिर्फ एक बगवान राम सिर्फ एक व्यक्ति नहीं थे एक जिंदगी जीने का तरीका था प्यार भाईचारा इजद तपस्या उन्होंने पूरी दुन्या दो दिखाया जीने का तरीका दिखाया और गांदी ची जब हे राम कहते थे उनका मतलब था जो भगवान राम है वो भावना हमारे दिल में है और उसी भावना को लेकर हमें जिन्दगी जीनी है यह हे राम दूसरा नारा फिर उन्होंने कहा देखिए एक नारा हे राम सुनो सुनो डिस्टर्ब मत करो एक नारा हे राम मतलब जिस प्रकार से भगवान राम ने अपनी जिन्दगी जी जो उन्होंने तपस्या किया की जो उन्होंने समाज के लिए काम किया जो उन्होंने प्यार पहल आया वैसे ही अपनी जिन्दगी जीनव दूसरा नारा जैसियारा जैसियारा अब जैसियारां का मतलब क्या है यह पंडेची ने मुझे बताया है सिखाओं मैं यात्रवे बहुत कुछ सिखाओं जैसियारां का मतलब क्या है जैसियारां का मतलब जैसिता जैराम मतलब क्या कि सीता और राम एक ही है इसलिए नारा है जैसियारां या जैसिता राम सही मतलब जो राम के जीनव का तरीका था जो उन्होंने सिता के लिए किया भगवान राम ने सिता के लिए क्या किया आप जानती नहीं हो क्या क्या किया जाके सिता की इजद के लिए सिता के लिए लड़े सही तो जब हम जैसियारां कहते हैं हम सिता की याद करते हैं और समाज में जो सिता की जगे होनी चाहिए उसकी आदर करते हैं जैसियारां याद जैसितारां तीसरा नारा जैश्री राम उसमें हम राम भगवान की जै करते हैं पंडी जी ने मुझे से पूछा मुझसे कहा कि आप अपनी स्पीच में पूछिए कि बीजेपी के लोग जैश्री राम करते हैं मगर कभी जैसियारां और हे राम क्यून ही करते मुझे बहुत अच्छा लगाँ बहुत ग्यारी बात बोली क्योंकि वो सबसे पहले यार्शेस के लोग बीजेपी के लोग क्योंकि वो सबसे पहले जिस भावना से राम ने अपनी जिंदगी जी, उस भावना से अपनी जिंदगी नहीं जीते हैं, क्योंकि राम ने किसे को, राम ने किसे के साथ अन्याय नहीं चिया, राम ने समाज को जोडने का काम किया, राम ने सब को इस्दत दी, भगवार राम ने किसानों को मजदूरों को व्यापारियों को सब के मदद की सही ठीक है तो जो उनकी भागना थी जो उनका जीने का तरीका है उसको RSS के लोग और BJP के लोग नहीं अपनाते और तीसरा नारा शायद सबसे ज़रूरी नारा वो सिया राम जैसरिया राम तो करी नहीं सकते क्योंकि उनके संगठन में एक महिला नहीं है तो वो जैसरिया राम का संगठन भी नहीं है क्योंकि उनके संगठन में महिला तो आई नहीं सकती सीता तो आई नहीं सकती सीता के दुभार कर दिया अब ये बहुत गहरी बात मद्यव प्रदेश के एक पंडित जी ने सड़क पे मुझे करी गए कैसी लगी आपको बढ़िया लगी तो हमारे जो RSS के मित्र हैं मैं उनसे कहना चाहता हूँ जैश्री राम जरूर जैसिया राम और हे राम तीनों का प्रयोग कीजिए और सीता जी का अपमान मत कीजिए तो देखा आपने इस वीडियो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि हमारे देश में किस तरीके से वह और सी राम को राश नीती करण तबदील कर दिया गया है वहां च्रीराम का नाम लेते ही हमारा द्यान केंद्धिक कही न कहीं बीडिपी पर हो जाता है कहीं न कहीं राम अंदर योगी बाबा यह जहन पर आने लगते हैं और राहूल गांदि साब दर्पत और ये कह लए उन्होंने हमें जिन्दिकी जीने का सलीखा सिखाया तरीका सिखाया लेकिन कहीं न कहीं भगवान स्री राम को बीजेपी उपियोग कर रही है भगवान स्री राम के नाम से ही वोट मांगती है और कहीं न कहीं भगवान स्री राम का राजनीती करन कर दिया गया है भगवान स्र है क्या रावल कानल सहीं बोल रहे है क्या प्रोश क्या स्क्राइक करने में नजर आएंगे मुटा कि आज के लिए सिर्फ इतना ही देखते रहे यह पालिटिकल वाइट